Hi guys welcome back to my channel मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या आपको किसी पर्सन ने हर्ट किया है तो आप उससे Sorry manifest कर सकते हो, और मैं कैसे Sorry manifest करती हूँ हमेशा, और इसके साथ साथ आपको Sorry manifest करने के लिए क्यों मना किया जाता है। सबसे पहले जब आप किसी पर्सन से Sorry manifest करना चाहते हो ना, तो जाहिर सी बात है सामने वाले पर्सन की कोई बात आपको बुरी लग जाती है, और जब वो बात आपको बुरी लग जाती है तो आप अपने मन के अंदर उस बात को पकड़ के रख लेते हो, और जब आप उस नेगेटिव बात को पकड़ लेते हो ना, तो क्या होता है कि उसका अफेक्ट आपकी बॉडी के ऊपर दिखना शुरू हो जाता है। मतलब या तो आपके स्किन आपको डल सी लगने लग जाती है, आपको डार्क सर्कल दिखने लग जाता है, आपका हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है, ये कुछ सिम्टम्स होते हैं, और इसके साथ साथ आपको चिड़चिड़ापन शुरू हो जाता है। इस वजह से सिर्फ आपको Sorry manifest करने मना किया जाता है इस पूरे प्रोसेस में। पर आज के इस वीडियो में मैं आपको अपनी कुछ स्टोरी बताना चाहती हूँ, जैसे मेरी लाइफ में कैसे ये चीजें अपने होती गई। ये बात है 2018 की। बहुत सारे लोगों को पता है कि मैं 2018 में जिम जाती थी और जो मैं manifest कर रही थी अपनी बॉडी में चेंजेस, वो मेरे बॉडी में दिख रहे थे। मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा था और इसकी वजह से बहुत सारी जो लड़कियां थी उन्हें ये अच्छा फील नहीं होता था देख के। और उस लड़की ने मुझसे पूछा कि ऐसा आप क्या स्पेशल कर रही हो जिससे आपको रिजल्ट मिल रहा है और हम इतने टाइम से एक्सरसाइज कर रहे हैं, हमें रिजल्ट नहीं मिल रहा है। तो मैंने उससे बस कहा था कि मैं बस खाना खाती हूँ, खुश रहती हूँ और एक्सरसाइज करती हूँ और ज़्यादा टेंशन नहीं लेती हूँ, रिजल्ट की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं देती हूँ, क्योंकि आप रोज़ देखते हो मैं वेट चेक अपना नहीं करती हूँ। ये बात सुनने के बाद उसने मुझे क्या रिप्लाई किया जिसकी वजह से मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था। उसने जो मुझे बोला था, उसने मुझे बोला कि आपको इतना ज़्यादा भी खुश ना नहीं होना चाहिए। और वो बात जैसे ही उसने बोली उसके बाद वो वहाँ से उठ के चली गई किसी दूसरी मशीन पे और मैं अपनी जो एक्सरसाइज कर रही थी वही करते रह गई। ये बात मुझे इतनी ज़्यादा बुरी इसलिए भी लगी थी क्योंकि मैं जैसे ही सुबह उस समय उठती थी ना, उठते साथ मैं सबसे पहले आंख बंद करके यूनिवर्स को ये कहती थी कि thank you universe, मैं इतनी ज़्यादा खुश हूँ, thank you universe मेरी लाइफ को इतना ब्यूटीफुल बनाने के लिए, मैं ऐसे ही हर एक मोमेंट खुश रहना चाहती हूँ। ये बात और वो बात जो उसने बोली थी वो बहुत एक दूसरे से अलग थी, जिसकी वजह से मेरे अंदर जद्दोजहद चल रही थी कि मुझे इस बात को एक्सेप्ट नहीं करना, मैं जो विश मांग रही हूँ, मैं जो चीज़ें बोल रही हूँ, उससे ये बात बिल्कुल अलग है। और क्या हुआ कि जैसे ही वो वहां से हट के गई, मैंने अपना पूरा ध्यान अपनी एक्सरसाइज में लगा दिया और मैं सिर्फ एक ही मंत्र बोले जा रही थी उस समय, thank you universe मैं इतनी खुश हूँ, thank you universe मैं इतनी खुश हूँ, thank you universe. मेरी एनर्जी दो तरफ से यूज हो रही थी, एक मेरे अफर्मेशन बोलने में मेंटली और एक एक्सरसाइज करने में। इतना ज्यादा हो गया था कि एक्सरसाइज करते करते भी वो बात मेरे दिमाग में घूम रही थी और मेरे अंदर की जो एनर्जी थी उस बात को हटा रही थी, बाहर फेंक रही थी। इसके बाद मैंने डिसाइड किया कि चाहे कुछ भी हो जाए, इसे तो मैं अपने सामने बैठा बैठा के इसे माफ करूंगी। जब भी बीच बीच में उस दिन टाइम मिल रहा था ना, मैं क्या कर रही थी कि आंख बंद करके उसे याद करके उसकी आंखों में आंखें डाल के मैं उसे सामने बैठा के अपने उसे कह रही थी, जाओ, मैंने तुम्हें माफ़ किया, मैं दिल से तुम्हें माफ़ करती हूँ जो आज तुमने मुझसे कहा है, मैं दिल से तुम्हें माफ़ करती हूँ आज तुमने जो मुझे कहा है। ये बात बोलने के बाद मैं उस दिन भी पूरे दिन तीन चार बार बोलती रही और ये बोलने के बाद ना मैंने एक बात यूनिवर्स से बोली कि यूनिवर्स, मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है और मैं नहीं चाहती दोबारा मेरी लाइफ में ये सेम चीज़ ऐसी हो जिम में, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। ये बात ना मैंने दो तीन बार यूनिवर्स को भी बोली और उसे याद कर करके उसे दिल से माफ़ भी किया। ऐसा मैंने अगली सुबह तक किया अपनी मेडिटेशन करते टाइम। अब क्या हुआ, जब मैं अगले दिन जिम गई तो वहाँ वो लड़की नहीं थी। मुझे पता चला कि उसने अपना टाइमिंग शाम का कर लिया है, वो अब सुबह नहीं आएगी। अब तीन चार दिन ऐसे ही एक्सरसाइज करते करते निकल गए और मुझे लगा कि ये बात यहीं खत्म हो गई और मैं भी खुश होने लगी क्योंकि मुझे भी अच्छा फील हो रहा था उसे माफ़ करके एक दिन पूरा। अब यहाँ तीन चार दिन बाद वो उसी टाइम पे जिम आती है और आने के बाद सीधे मेरे पास है और मुझे कहती है एक्सक्यूज़ मी स्वीटी। मैंने पूछा हाँ बताइए। मुझे भी लगा ये अचानक ऐसे आके मुझसे क्यों बात कर रही है। आने के बाद वो मुझसे कहती I am sorry, उस दिन मैंने जो आपको बोला उसके लिए मैं आपसे दिल से माफ़ी मांगती हूँ, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। तो मैंने उससे कहा नहीं कोई बात नहीं, ऐसा हो जाता है, कभी कभी हो जाता है, it's okay, कोई सीरियस बात नहीं थी, it's okay, कोई बात नहीं, सॉरी बोलने की कोई ज़रूरत नहीं आपको। उसने मुझसे कहा नहीं प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो क्योंकि मुझे तीन दिनों से चैन नहीं मिल रहा है। वो बात सुनने के बाद ना मुझे बहुत एकदम अजीब लगा। मैंने कहा नहीं नहीं it's okay, कोई बात नहीं। और आपको पता है कि जिम में चारों तरफ शीशे लगे रहते हैं। अब उस दिन मैं पूरे टाइम एक्सरसाइज कर रही थी ना, तो वो सिर्फ मेरी तरफ ही देख रही थी। अगर आपकी भी लाइफ में ऐसा कोई मोमेंट आया ना तो प्लीज़ उस सामने वाले पर्सन की कही हुई बात को आप स्वीकारो मत, आप अपनी बात को पकड़ के रखो। जब आप अपनी बात को पकड़ के रखोगे ना तो आपके विचार ज़्यादा पावरफुल हो जाएंगे और वही जीतता है जो विचार ज़्यादा पावरफुल होता है। आपको बस इतना करना है, जो चीज़ आप मांग रहे हो ना वो चीज़ आपको दे देना। आप क्या मांग रहे हो, सॉरी मांग रहे हो, आपको माफ़ी दे देना। और जब आप माफ़ी दे देते हो ना तो सॉरी आपको मिलता है। आपको माफ़ी देना है यहाँ से कि जाओ मैंने माफ़ किया। बैठा बैठा के सामने आंखों में आंखें डाल के देख के आपको बोलना है माफ़ किया। जब आप दिल से माफ़ करते हो तो वो सामने वाला सॉरी बोलने के लिए आ ही जाता है। बेशक आप उसे मानो या ना मानो, बेशक आपको सॉरी की ज़रूरत हो ना हो, उसे तब तक अच्छा नहीं लगता ना जब तक वो अपने दिल को पूरी तरह हल्का ना कर ले। हम सब एनर्जी बीइंग है, हम सब डिवाइन बीइंग है और हम सब एक ही पावरफुल गॉड से कनेक्ट है। आपको बस अपनी पावरफुल एनर्जी को ऐसे ही हाई वाइब्रेशन और प्योर बना के रखना है। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.